हेलो फ्रेंड मैं हूँ मिलीन मिसाल आप सबका हमारे चैनल पर स्वागति आज हम सीखने वाले हैं माई लिटिल पूनी प्रिंसेज सेलेस्टिया का ड्रोइंग जोगी बहुत सरल तरीके से बनाना सीखने वाले हैं जिसके लिए हमारे पास कलर्स पेन पेंसिल इरेदर शॉप सेंटर और और ओलो पेंसिल कलर है ये हमारे पास बहुत सारे कलर से इसमें से हम लोग कोई भी कलर भर सकते हैं इसलिए बहुत सारे शेडावल है ये हमारे पास और इस पिस्टिले तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो हम पैंसिल कलर से भी कर सकते हैं वाटर कलर से भी कर सकते हैं तो अभी हम लोग जो हमारे बास ड्रॉइंग पेपर है उसके उपर हम पहले लेयाउट के हिसाब से ध्यान देते कि हमें कितना बड़ा बनाना है, कितना चोटा बनाना है, ये सारी चीजे ध्यान देते, यहाँ पे हम लोग सरकल का एक लियाओड बनाते, पोनी का लियाओड बनाएगे, विंक्स बनाएगे, टेल बनाएगे, उसके लेक बनाएगे, कितना बड़ा होना, कितना चोटा होना, सारा पेज भी cover होना चीए, अच्छे से भी draw होना चीए, ये सारी चीजे हमें ध्यान रखना होता है, बहुत छोटा नहीं और बहुत बड़ा भी नहीं, तो ये सारी चीजे ध्यान देना होता है, कभी भी, पूरा complete करना होता है, one direction coloring करना होता है, scribble करना पड़ता है color को, वो चीजे ध्यान देना है, तो चोटी-चोटी चीजे ध्यान देंगे, तो हम बहुत अच्छे से coloring करना सीख सकते हैं, और पूरा का पूरा drawing complete करना होता है, तो हमने इसमें सबसे पहले layout बनाते है, एक circle shape, और draw करते समय हमेशा light light draw करना है, कभी भी drawing हमेशा light light draw करना चाहिए, य चीजे हमें ध्यान देना है, तो अभी यहाँ पे हम लोग एक circle shape draw कर रहे है, light light, बहुत हलके हाथ से, erase करे तो erase हो जाना चाहिए, एंबोस नहीं होना चाहिए, पैंसिल को थोड़ा सा पीछे पकड़ना है, ठीक है, अभी यहाँ पे हम लोगोंने एक बड़ा सा circle draw कर रहे है पोनी का जो desire हम बात में करेंगे, अभी यहाँ पे हम उसका face बना रहे हैं, face बनाने के लिए हमने छोटा सा curve कर लिए, ऐसा लगता है जैसे हम लोग mango draw कर रहे हैं, mango के shape के जैसा, यह draw हो जाने के बाद, यहाँ पर उसका nose और mouth, lips बना सकते, smiley face, तो tongue भी बना सकते, जीप भी बना सकते, यहाँ पे बड़ी सी आग बनाने वाले हैं, तो आग का shape, oval shape जैसा बना रहे हैं, leaf के जैसा बड़ा सा draw करना है, highlight के लिए जगा छोड़ना है, फिर एक circle, दो circle, ऐसी three lines बनाना है, यह पूरा हो जाने के बाद, आग के उपर हम लोग उसी seat से, उसके कान बना ले, ears, अभी यहाँ पे हमें पोनी बनाना है, तो पोनी किसी भी design से हम लोग बना सकते हैं, हमारे मन के choice का, बड़ी सी, और भी उसमें कुछ बो add करना है, तो भी add कर सकते हैं, अभी यहाँ पे हम लोग नेक बना रहे हैं, उसका जो गला है, अच्छे से बनाना है, दो line, parallel line होना चाहिए, अब यह जो उसकी body का shape, हमने थोड़ा सा curve कर रहे हैं, बहुत बड़ा भी नहीं, बहुत छोटा भी नहीं, यह curve shape है, वो चीजे ध्यान देना है, straight line हम draw किया, ठीक है, अभी उसकी leg बनाने के लिए, हम लोग ध्यान से बनाते हैं, बहुत छोटे भी नहीं होना ची, बहुत बड़े भी नहीं होना ची, थोड़ा सा curve line है, उपर से छोटा होते होते नीचे बड़ा, यह चीजे ध्यान देन है, यह ले आउट के हिसाब से हम, दूसरा पैर भी हम, same as it is, यह जितना बड़ा है, उतना ही बड़ा बनाने वाले हैं, लाइट लाइट ड्रॉ करना है, यह चीजे हमेशा ध्यान देना है, थोड़ा सा ज़्यादा कार्व किया, यहां पर हम छोटा सा एक फोल्ड करते हैं, उसके लिए, फिर, same as it is, दोनों पैर होना चाहिए, यह चीजे हमें ध्यान देना है, अब यह हम लोगों ने दो बेर बना लिए, अब दो बेर और बनाने हैं, इसे चार बना रहे हैं, तो दो सामने और दो उसके थोड़े से बीचे, छोटे छोटे, दो सामने दो पीचे यहां पर हम लोग उसके का पूरा पार्ट कम्प्लेट कर लेते हैं अब हम पोनी बनाने वाले तो पॉनी का डिजाइन हमारी चोआइस के हिसाब से हम लोग डिजाइन कर सकते हैं पहले ले आउट बना के देख लो किस टाइब से अच्छा लगता है किस टाइब से अच्छा नहीं लगता है यह ना कर्व करना है और भी कोई डिजाइन करना है तो भी हम लोग कर सकते हैं यहां पर हमने इस टाइब से बना के देखा है टू थिरी लाइन उसके अंदर एट कर दिया उसके बैक साइट के पोनी बनाने के लिए हम लोग वापस वही ले आउट जो सामने बना है उसी टाइब से बनाने की कोशिश करें अब सामने के बाल से पीछे के बाल थोड़े से बड़े बना रहे हैं वो चीजे ध्यान देना एक तम फाइन कर लाइन होना चाहिए फाइन ऐसे ब्रेक ब्रेक होते नहीं अब यहाँ पर हम लोग पीछे टेल बनाते पहले दो लाइन बना लिया और टेल काफी लंबी सी है इसलिए वेव लाइन वेव लाइन कर जोन करते हैं इसके और थोड़े पार्ट में डिवाइट बनाने वाले हैं तो बहुत बड़े भी और चोटे भी नहीं तो पहले हम छोटा वाला विंक्स बना रहें यहां पर हम 4 वही उसी के ओपर 1,2 यह उससे बढ़ा है फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा जैसा लगता है हमारा हाथ बना रहे हैं कि पर उसकी बाद अच्छे से एरेज करना है थोड़ा थोड़ा right को अब पूरा ड्वाइन कंप्लेट हो जाने के बाद हम लोग सकेट पैंसे आउटलाइन कर लेते दियान से आउटलाइन करना है और पैसल करने वाले हैं इसलिए हम लोग आउटलाइन पहले कर लेते हैं, पेंसिल से भी करना है तो भी आउटलाइन पहले कर सकते हैं, लेकिन water color करना है तो आउटलाइन पहले नहीं करना है, last name यहाँ पर हम लोग cloud बाइगराउंड में बनाने वाले हैं यदि हमें cloud ने बनाना है तो हम दूसरा rainbow भी ड्रॉओ कर सकते हैं cloud ड्रॉओ कर सकते हैं natural scene ड्रॉओ कर सकते हैं ऐसे garden ड्रॉओ कर सकते हैं बहुत सारी चीजे मन से add कर सकते हैं अब इसमें से हमारी choice के कोई भी color combination में हम लोग पूरा drawing complete कर सकते हैं. अच्छे, जो भी हमें choice करना है color हम लोग choice करके भर सकते हैं. तो यहाँ पे हम लोग pink color लिए. अभी हैं पे हम लोग pink color भरना है start करते हैं. पिंग color, round round shape, थोड़ा थोड़ा outline के बाहर भी नहीं जाना चाहिए. यह चीजें हमेशा ध्यान देना है, concentrate करना है. हम हर बार बोलते हैं कि paper का white नहीं छुटना चाहिए. यह इसलिए हैं क्योंकि concentrate करना है, पूरा fill अच्छे से करना है, round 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 color को घुमाना है, और एक पार्ट अच्छे से भरना है, तो यह सामने से हमें भर दिया है, अभी जो दो पीछे के पहरे, उनका थोड़ा सा dark shade. भी अच्छे से color कर लेते हैं, यह दोनों अच्छे से हो जाने के बाद, अब हमारे पास multi color से बहुत सारे pony के लिए, तो यहाँ पर single color combination के भी अलग-अलग shade में कर सकते हैं, नहीं तो हाँ, यहाँ पर multi color, जैसे yellow, blue, orange, blue, ऐसे अलग-अलग colors भी कर सकते हैं, यहाँ पर पूरा एक-एक पार्ट अच्छे से भरते चलते हैं, पूरे color अच्छे से भरना है, छोटा-चोटा-चोटा-चोटा-चोटा point अच्छे से ध्यान में देते हैं, जो सामने face के उपर, pony के उपर बनाएं, वही tail के उपर भी बना सकते हैं, नहीं तो दुसरे color combination में, अभी background में हम लोग यह color करने वाले हैं, otherwise दुसरे भी color combination में background बना सकते हैं, अभी यह gray color है, gray color हम background में करने वाले हैं, पूरा अच्छे से भर देने के बाद, हम उसके उपर white अच्छे से mix करने वाले हैं, यहाँ पर यह दी gray color नहीं करना है, तो multi color भी कर सकते हैं, अभी last में हम लोगों ने, उसकी arc उसका highlight का part छोड़ देते हैं, उसकी बाद black color कर देते हैं, अब जो एक part बज़े हैं, उसमें कोई भी color कर सकते हैं, आउटलाइन की बाहर color भी ने जाना ची, और पूरा complete भी होना ची, neat होना ची, fine होना ची, दार धब्बे नहीं लगना ची है, पेपर के ओपर, तो इस type से हम लोग एक अच्छा सा, एक अच्छा सा सुन्दर सा drawing हम, माइ लिट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, आने वाले वीडियो को देखने के लिए, और अच्छी drawing बनाएए, थैंक्यू, सो मच